अलो जी नमिश्कार सलाम सेस्ट्रियकार विश्ट्ट अपना ड़क्टर सेचिन कपूर एक बार फिर से आपके सामने हूँ जी इस सेचिन में आज डिसकस करने वाले हैं हम क्लास 12 का ये टोपिक पहला चेप्टर है क्लास 12 का इस रिप्रोड़क्शन इन ओर्गानिसम्स एक बार स्क्रीन पर निजर डालता हूँ, कौन-कौन लोग जो है हमारे साथ जोड़ चुके हैं, बहुत सारे लोग जोड़ चुके हैं जी, एक बार फिर से तहीं देल सा स्वागत है आप सब लोगों का, वो बच्चे जो किनी कारणों से NEET 2020 में अच्छा स्कोर नहीं ले पाएं हैं, आपको डिसहर्टन होने की जरूरत नहीं हैं, वो कहते हैं न जी हमेशा कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, यदि आप कोशिश कर रहे हैं तो आप कभी नहीं हारेंगे, इंसान अपनी गलतियों से सीखता है, सही मार्ग दर्शन मिलने पे गलतियां करने की संभावना जरूर कम हो जाती है, that is what we are trying basically, ओके, तो इजाज़त है जी, शुरू कर सकते हैं, और आपके प्यारे-प्यारे लाइक्स जो है, वो आते रहने चाहिए, साथ-साथ आपके लाइक्स मेरे लिए एनरजी का काम करते हैं, और उतनी ही दुगनी कहते हैं न, पूरी जील और शिदत के साथ मैं आप तक पहुंचता हूँ, बहुत से बच्चें को मेरे साथ यह गिला है कि सर, रेगुलर नहीं आ रहे, हमें हर चीज रेगुलर पढ़ाईए, तो थोड़ी से कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स हैं, जिसकी वज़े से रेगुलर मैं आपके साथ नहीं आ पा रहा हूँ, आप मैंसे बहुत से बच्चें मुझे बाईजूस के जो नीट चैनल है, उस पे भी देखते हैं, आप चाहें तो बाईजूस नीट चैनल, यूट्यूब का जो है, उसे सब्सक्राइब कर सकते हैं, बैल आइकन को हिट कर दीजेगा, नोटिफिकेशन जो है, वो आप तक पहुँँ जाएंगे, जो बच्चे मेरे साथ पर्सनली जुड़ना चाहते हैं, आप मुझे इंस्टाग्राम पे मेरे साथ जुड़ सकते हैं, सिंपल है जी, इंस्टाग्राम पे मुझे ढूढना, मेरा वट्सअप नंबर आपके सामने है 8368459323, मुझे वट्सअप पे आप मेसेज कर सकते हैं, आपसे मिवेधन है, वट्सअप पे वीडियो कॉल्स मत कीजे, आदियो कॉल्स मत कीजे, आप वट्सअप पे मैसेज करेंगे, मैं आपको जरूर जवाब दूँगा, मेडिकल एस्पिरेंट्स के जो ग्रुप्स हैं वट्सअप पे, मैं आपको उसमें एड कर दूँगा, जसमें रेगुलर स्टडी मिटीरियल, डीपीपीज, इबुक्स, बहुत सारी चीज़ा मैं उसमें शेयर करता रहता हूँ, टेलीग्राम पे आप मुझे डून सकते हैं, डॉक्टर सचिन कपूर, ओफिश्यल बायलोजी ग्रुप, यूट्यूब पे तो आप मेरे साथ हैं ही है, राइट, चलो जी, जल्दी से एक बार जादा से जादा लोगों को लिंक फॉरवड कर दीजी, ताकि हम शुरू कर सकें आज का यह बहतरीन सेशन, स्वपनिल, रोश्नी, अनिर्वन, शिक्षा, रुद्रा, अकाश, कनिश्का, लकी, सूरज, कैसे हैं आप सब लोग, all is well, सम्राथ, great, चलो जी, सो, reproduction in organisms, class 12th का जो पहला chapter है, पहला lecture उसका हम ले रहे हैं, आगे भी उस पे और lectures लेंगे, reproduction है क्या basically, reproduction का मतलब होता है, ability to procreate, स्वयम अपने जैसे जीवन का निर्मान करना, एक basic सी बात याद रखिएगा, nature में जितने भी आप living organisms देखते हैं, चाहे plants हैं, चाहे animals हैं, चाहे कोई unicellular organism हैं, ultimately मकसद सबका एक ही है, वो जो एक मकसद है, that is successful feeding and breeding, successfully feed करना है उन्होंने और breed करना है, right, मतलब अपने जैसी और generation create करनी और स्वयम खत्म हो जाना है, तो यही मकसद है evolution का, that is successful feeding and breeding, थ्यार नख्येगा, so किस प्रकार से हम define करते हैं reproduction को, it is defined as a biological process in which an organisms gives rise to young ones, similar to itself, जब एक amoeba divide करता है, तो daughter amoeba बनते हैं, so daughter amoeba exactly similar है, अब unicellular organisms में बड़ी अजीब बात है, कि एक single cell divide होके दो बन जाता है, right जी, asexual reproduction है यह, amoeba में, पढ़ेंगे हम कई तरह का asexual reproduction, sexual reproduction में दो अलग-अलग cells, मिलके एक cell बनाते हैं, ovum एक cell है, sperm एक cell है, दोनों मिलके एक cell बना रहे हैं sexual reproduction में, asexual में उल्टा हो रहे हैं, एक cell से बटके दो cells बन जाते हैं, ठीक है जी, तो reproduction की दो main strategies है nature में, asexual और sexual, अभी हम जानेंगे कि nature ने sexual reproduction को क्यों बढ़ावा दिया, क्या फाइदा रहा होगा, क्या advantage रही होगी, कि lower to higher जैसे, जैसे हम move करते हैं, अलग अलग फाइला में, तो हमें sexual reproduction देखने को मिलता है, ठीक है जी, चले, so, there is a cycle of birth, there is a cycle of growth and death, हर जान जो है, जनम लेता है, every animal starts its life as a single cell, zygote, zygote ही होता है न पहले, sexual reproduction में, उससे multi-cellular structure बनता है, morula, blastula, gastula, so, जीवन का ये चकर है, cycle of birth है, growth है, फिर मृत्य हो जानी है, death होना भी अनिवार रहे है, यदि मृत्य होगी, death नहीं होगी, तो overcrowding हो जाएगी, है न, धर्दी पे एक limited population ही तो समा सकती है, अगर death नहीं है, तो overcrowding है, recycling of materials नहीं होगा, reproduction enables the continuity of the species, generation after generation, fundamental feature है, of all the known forms of life, living और non-living में, अगर हम अंतर देखें, living organisms reproduce, non-living reproduce नहीं करते हैं, but कई living organisms भी हैं, जो reproduce नहीं कर रहे हैं, माल लीजे जैसे drones, है न, honeybees में, यह sterile worker bees हैं, अगर कोई reproduce नहीं कर रहा है, यह human beings के case में भी, कि अगर infertile couples हैं, तो हम यह नहीं कहेंगे कि वो living नहीं, reproduction जो है, वो living organisms का feature है, but इसका मतलब यह नहीं है, कि अगर कोई reproduce नहीं कर रहा, तो वो living नहीं होगा, clear है जी यह बाद, चलिए, next देखते हैं जी, क्या है हमारे पास आपके लिए, आगे देखते हैं, there is a large diversity in the biological world, and each organism has evolved its own mechanism to multiply and produce offsprings, total, आप देखें, animal kingdom, या plant kingdom, या बाकी जितने भी kingdoms of life हैं, kingdom monera, protista, fungi, plantae, animalia, इतनी diversity है, सवी organisms में अलग-अलग प्रकार के reproduce करने की mechanisms evolve हुए हैं, कई बाते हैं जिन पे निर्भर करता है, कि कोई organism कौन सा mode of reproduction यूज करेगा, कौन सी बाते हैं, the organism's habitat, वो कहां रहता है, its internal physiology, and several other factors are collectively responsible for how it reproduces, clear है जी, वो कौन-कौन सी factors हैं, देखेंगे अभी हम आगे, based on whether there is participation of one organism or two, reproduction में एक ही organism participate कर रहा है, मतलब वो uniparental है, या वो biparental है, इसके अधार पे हम reproduction की strategies को classify कर देते हैं, राइट जी, asexual reproduction, sexual reproduction, better strategy कौन सी है, sexual, better क्यूँ है, क्योंकि sexual reproduction के कारण variations आती है, when offspring is produced by a single parent, with or without the involvement of gamete formation, या तो gamete formation हुआ, ये NCRT के लाइन बतारू हूँ आपको, with or without the formation of gametes, rarely कुछ examples हमें ऐसे मिलते हैं, जहांपे asexual reproduction में gamete formation हुआ, तो ऐसे केस में, किस केस में, when the offspring is produced by a single parent, uniparental जब हुआ, तो uniparental mode जो है, बेटा, all my raja बेटा and rani बेटिया, uniparental mode of reproduction जो है, वो asexual है, clear है जी इतनी बात, right, is it clear, चेतना, रोहित, जेबा, साहिल, अनू, पुशकर, कलीम, सागर, नमनीत, श्रीनात, रश्मी, अक्षे, रौकी, wonderful, जोन्होंने अभी तक like का बटन नहीं दवाया है, आपके प्यारे-प्यारे likes जो है, वो आते रहने चाहिए, भई साथ-साथ, questions भी मैं आपको इसके दूँगा, आप मेरे साथ telegram पे, whatsapp ग्रूप पे जुड़ जाएए, इस topic से related, जो DTPs हैं, daily practice papers, या पिछले सालों के questions हैं, वो आपके साथ share करता रहूँदा, ठीक है बैठा, चलो, आगे देखते हैं, when two parents, जब दो parents involved हैं, opposite sex के, male and female, when they are participating in the reproductive process, यानि जब fusion of male and female gamete हो रहा है, मा लीजे ये female gamete है, ओवा, ये male gamete है sperm, जब इनके fusion से reproduction हुआ, तब हमने कहा sexual reproduction, right, So, sexual reproduction जो होता है, sexual reproduction is, by parental, दो parents involved होते हैं, variety आती है, sexual reproduction में, it brings variations, variations provide raw material for evolution, ये बाद हैं रखना है, variety के कारण जो है, evolution हो रहा है, ठीक है जी, evolution क्या है, basically, Darwin defined evolution as descent with modification, कि आगे आने वाली generations जो है, वो modified होती है, वो बहतर होती है, reproduction की अब दो मुखे strategies हमारे सामने हैं, that is, asexual and sexual, दोनों में क्या-क्या अंतर हैं, एक बार हम देख लेते हैं, जी, asexual और sexual में, पहले, asexual, an organism can reproduce without involvement of other organism, right, इसका मतलब हैं, solitary है, जो चल फिर नहीं सकते, immobile है, जो mating partner नहीं ढूंड सकते, वो भी reproduce कर पाएंगे, है न, यह advantage हो गया, अगर कभी हम से पूछा जाए, कि advantage of asexual reproduction क्या है, तो हम यह कहेंगे, that even, societal organisms which cannot move, they can also reproduce, so an organism can reproduce, without the involvement of another organism, कोई mating partner ढूंडने की यह वश्रक्ता नहीं, it is not limited to single-celled organisms, right, asexual reproduction सिर्फ single-celled नहीं है, काई multicellular भी हैं, जो asexually reproduce करते हैं, hydra multicellular है, budding होता है इसमें, right, now, cloning, it is cloning, cloning is a form of asexual reproduction, an organism creates a genetically similar, और identical copy of itself, cloning में क्या है, genetically similar copy जो है, organism की बन जाती है, asexual reproduction के advantage में क्या क्या बोला, that even those organisms which cannot move, they can also reproduce, those who are not able to search their mating partner, दूसरी बात यह है, that it is a very faster mode of reproduction, बड़ी तेजी से, asexual reproduction में, जो है, नही generation प्रोडूस होती है, जब environmental factors favorable हैं, जब environmental factors favorable हैं, उस समय, asexual reproduction is employed, to exploit suitable conditions for survival, मतलब, favorable conditions क्या हो गई, food supply बहतर होना चाहिए, तापमान, moisture, humidity, यह सारी चीज़े favorable हैं, shelter available है, climate favorable है, pH optimum है, तो जब यह सारी चीज़े favorable हो जाएंगी, उस समय, asexually reproduce अगर organism कर रहा है, बड़ी टेजी से, उसकी जन संख्या बढ़ेगी, लिखाया जी, population increases exponentially, to take full advantage of the rich supply resources, clear हुईजे बाप, राइट जी, चलिए, प्यारे प्यारे लाइक्स दवाते नहीं हैं के साथ साथ, और मैं आपके नाम भी एक बार पढ़ देता हूँ, उत्कल वेंक कटेश्व, नितिन शंकर, जेबा, crazy doctor के नाम से भी ID है जी, पुछकर मॉंडल ने hearts भेजे हैं, thank you so much, Natasha, कलीन, crazy doctor कैसे हैं जी आप class 11 तुमें है, तब भी आपको चीज़े समझ आ रही हूंगी वैसे ही, अब एक topic समझते हैं, evolution of sexual reproduction, sexual reproduction evolve कैसे हुआ और क्यों, बहुत से organisms ऐसे हैं, there are many organisms which can reproduce sexually, as well as asexually, दोनों तरहें से, hydra में भी तो होता है, sexual भी, asexual भी, sponges में, phylum porifera में, asexual भी है, sexual भी है, so aphids हो गए, slime mold हो गए, sea animals, even some species of starfish, यहां पर starfish दिखाएगी आपको, कौन से phylum को belong करती है, starfish बताएए जल्दी से, to which phylum starfish belongs, is it phylum porifera, is it phylum nideria, is it annelida, is it echinodermata, स्रिष्टी, starfish का phylum बताएए जी, सौरब, नर्गिस, नितिन, साक्षी, अभिशेक, उदे, can you tell me, to which phylum starfish belongs, बबीता कुमारी, अलोक, नर्गिस का आनम, जल्दी से, अभी तक जवाब नहीं आया मेरे पास, very good, यह only study NCSE के नाम से काईदी है, उन्होंने काया जी, काईनो डर्मेटा, समराट ने भी सही कहा है, शिवांक, बिल्कुल सही जवाब, काईनो डर्मेटा को starfish बिलॉँग करती है, esterias, starfish के टुकडे टुकडे आप कर दीजी, वो अपने आपको regenerate कर लेती है, एक आम और central disk होना चाहिए, पूरी starfish उससे बन सकती है, excellent power of regeneration, आप सुने, मैंने कहाँ जब favorable होंगी सारी चीजें, environmental conditions, PH, food supply, shelter, तो asexual reproduction ने बेतर तरीका है, लेकिन जब food sources जो है, exhaust हो गई, deplete हो गई, climate unfavorable हो गया, individual का swim का survival खत्रे में है, then the organisms switch to sexual forms of reproduction, right जी, unfavorable conditions में, sexual forms of reproduction में वो switch कर जाते हैं, sexual reproduction क्या करेगा, it ensures mixing of the gene pool of the species, right, sexually reproduce करेंगे, ovum, sperm, fertilize हुए, variety आई, variations आई, जिससे की नई character अगली generation में देखने को मिलेंगे, so, बड़ी important बात है, variations, अगर हम से कोई पूचे, advantage क्या है, sexual reproduction का, तो वो है, right, what are variations, small differences, which are found, among organisms, belonging to same species, हम variety की बात, variation की बात, same species में करते हैं, ध्यान लखेगा, variations found in the offsprings of sexual reproduction, they allow some individuals to be better suited for survival, and provide a mechanism for selective adaptation to occur, इसका मतलब क्या है, variety होगी, तो natural selection, which is the force of nature, operate करेगा, वो individuals जो बेतर है, जिनका survival बेतर है, वो select होगे, उनका number बड़ेगा, अब वो feed and breed करेंगे, और अपनी जन संख्या बढ़ाएंगे, तो simple mechanism है, survival of the fittest, Herbert Spencer ने कहा था, और Darwin ने अपनी थियोरी में भी इस बात को इस्तिमाल किया था, कि जो बेतर है, feeding और breeding के लिए, उसकी जन संख्या ज्यादा होगी, दूसरों के comparison में, no variant is completely wiped out, ये भी ध्यान लखेगा, ऐसा नहीं है कि जो बेतर नहीं है, वो सारे मर जाएंगे, no variant is completely wiped out, because नहीं पता कल को आने वाला समय किसके लिए भेतर साबित हो जाए, राइट, चलिए, आगे देखते हैं, the meiosis stage of the sexual cycle, allows especially effective repairs of DNA damage, now, meiosis, reductional division, जब meiosis हो रहा है, cell division है meiosis एक तरह का, और कब होता है, gamit formation के time पे, sperm production of spermatogenesis, हो रहा है, testis में to meiosis हो रहा है, जैसे overproduction हो रहा है, to meiosis हो रहा है, DNA को स्वयम को repair करने का, बहतर मौका मिल जाता है, sexual reproduction usually results in formation of, a life stage that is able to endure the conditions, that threaten the offspring of an asexual parent, इसका मतलब है, sexual reproduction बहतर chance दे देता है, कि जो प्रोजेनी आगे produce हुई, unfavorable conditions अगर हैं, तो उस प्रोजेनी को ऐसी अवस्था में रख दिया जाए, एक ऐसी stage में वो आ जाए, कि जब वो unfavorable conditions गुजर जाएंगी, तब वो भेतर रूप से स्वयम को अपनी environmental conditions के हिसाब से, उसमें उसका survival ensured हो, अब आज समझेए, जब sexually reproduce करता है कोई organism, तो उसके जीवन काल में, जीवन चक्र में, ऐसी stages आती हैं, जो unfavorable conditions को बेहतर tolerate कर लेती हैं, जैसे seeds हो गए, beach जो बनते हैं, right, torment रह सकते हैं, कई सालों तक, spores जो बनते हैं, sponges के case में भी, ऐसे structures बनते हैं, जानवरों के अंडे हो गए, pupay हो गए, cyst हो गए, ये सारी वो stages हैं, जो unfavorable हालातों को, बेहतर तरीके से tolerate कर लेते हैं, seeds, spores, eggs, pupay, cyst, और the other over wintering stages of sexual reproduction, ensure that there is survival during unfavorable condition, और when the organism can wait out adverse situations, तन दोबारा से जब सही हालात होंगे, जीवन चकत दोबारा से continue हो जाता है, is it clear जी, kaveri, shivendra, avishkar, prasun, wonderful जी, चलिए, आगे बढ़िये, जेन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं कराना है भी तक चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजेगा, bell icon को hit कर दीजेगा, ताकि हर बार जब lecture हो, उसका notification आप तक पहुंचे, allogamy क्या है, चा सुनिए, allogamy होता है, fertilization of gametes from two parents, generally the ovum from one individual, with the spermatozoa of the another, that is what is allogamy, अब हम एक और term जानते हैं, autogamy क्या है, कई जानवर ऐसे हैं, जिन्में self-fertilization होता है, हमें froidite animals जो है, monotious या bisexual जिसे हम कह देते हैं, हर्मेफ्रोडाइट का मतलब होता है, जब एक organism में, functional male and female gametes बन सकते हैं, बहुत से हर्मेफ्रोडाइट animals, self-fertilization नहीं करना चाहते हैं, क्योंकि उससे variety नहीं आएगी, तो या तो वो protendrous होते हैं, कि male gamete पहले मैंचे और होगे, या वो protogynous होते हैं, कि female gamete पहले मैंचे और होगे, लेकिन कई organisms हैं, जुन में self-fertilization होता है, self-fertilization, also known as autogammal, it occurs in hermaphroditic organisms, where the two gametes come from the same individual, sponges हैं जैसे, sponges hermaphrodite होते हैं, nideriophilum में hermaphrodite examples मिलेंगे आपको, right, example में many vascular plants, some foraminifarans, some ciliates also, right, term autogammie is sometimes substituted for autogammus pollination, autogammus pollination समझे, plants में पढ़ेंगें pollination, हर बार जब pollination हो, it necessarily does not mean, कि successful fertilization भी होगा, ठीक है जी, now it is different from geotonogammus pollination, that is transfer of pollen to a different flower, on the same flowering plant, or with a single monotious gymnospam plant, so that was autogammie, clear है जी, asexual and sexual के main differences, अगर आपको board exam में भी लिखने हूँ, या वैसे आपको NEET के point of view से जो पता होने चाहिए, asexual जो है, lower organisms में देखने को मिलता है, plants में भी है, fungi में, protozoons में, bacteria में, और ये एक uniparental प्रक्रिया है, जबकि sexual reproduction में, दो parents involved है, it is a bi-parental process, male parent, female parent, या sexual reproduction तो हर्मेफोडाइट animal में भी हो सकता है, हर्मेफोडाइट जब सेम individual, functional male and female gamete बना रहे है, sexual reproduction जो है, it is found in almost all the animals, plants and even fungi, bacteria and protists, so बहुत से organisms हैं, जिन में sexual reproduction है, और याद रखिएगा, sexual reproduction जो है, एक बहुतर strategy है, reproduction की, okay, एक sexual reproduction में, mostly, mostly कहरों में, the gametes are not produced, NCRT में क्लाइट लिखा है, with or without the formation of gametes, somatic cells जो है, they act as reproductive cells, hydra की body से कुछ cells ले लीजिए, वह थोड़े से cells ही, जो है, अगली generation का निर्मान कर सकते हैं, ए sexual reproduction में, fertilization नहीं होता, right, sexual reproduction में, fertilization होता है, male और female gamete में, और zygote बनता है, zygote is a single-celled embryo, ठीक है, तो sexual reproduction में, male and female gametes बने, germ cells, reproductive cells हैं, शरीर में दो तरह के cells हैं, अगर हम human body की भी बात करें, somatic cells and germinal cells, somatic cell पूरे शरीर में है, deployed nucleus है, germinal cells or the germ cells, जो testes या ovaeas में, spermetogonia, ugonia, जिनसे sperm या ova आगे जाके, बनते हैं, clear हुआ जी इतना, now, asexual में, chromosomes are deployed, throughout the process, यहाँ पे meiosis नहीं हो रहा, asexual में, chromosome number deployed है, अलग-लग प्रकार क्या हैं जी, budding है, vegetative reproduction है, fragmentation है, spore formation है, यह सब asexual reproduction के types हैं, budding में, external budding जैसे hydra में, internal budding जैसे sponges में, chemial formation जो है, sexual reproduction में meiosis होता है, haploid gametes बनते हैं, chromosome number half होता है, तब ही तो जब fertilization होगा, male gamete, female gamete, ovomar sperm का, तो दोबारा से, deployed number restore हो जाएगा, right जी, so sexual reproduction में, meiosis, syng, gammy, conjugation, यह सब चीज़ें involved हैं, conjugation आपने paramecium में भी पढ़ा होगा, जो कि एक protozone है, asexual reproduction जो है, it allows the continuity of genetic information through progeny, sexual reproduction में, genetic variation आ रहा है, asexual में variation नहीं है, अगर asexually reproducing organisms में variation आ रहा है, variety आ रहा है, तो इसका एक source होता है, that is mutation, तेक है, asexual reproduction बड़ा तेजी से होता है, rapidly, यहाँ पे reproductive organs required नहीं है, sexual reproduction comparatively, जो है less rapidly, मतलब slow process है, और यहाँ पे prominent male and female reproductive organs involved होते हैं, ज्यादा तर organisms में, is it clear जी, right, जिन्मन अभी तक like का बड़न नहीं दबाया, जल्दी से like का बड़न दबा दीजिए, आपके likes मेरे लिए energy का काम करते हैं, right, चलो जी, आगे बढ़ते हैं, differences हो गए, इधर देखिए, types of asexual reproduction, आपको hydra दिख रहा हैं यहां पर, hydra के बारे में, आप बच्बन से पढ़ते हैं, class 9 में भी आपने बढ़ा होगा, sealant ratea या नेडेरिया फाइलम का member है, चोटा सा चावल के दाने जितना होता है, very good power of regeneration, कहते हैं, hydra अमर है, यह कभी भी नहीं मरता, इसमें after every 45 days, पूरी body के cells replace हो जाते हैं, asexual reproduction के types of fission, जैसे कि हम amoeba में बढ़ेंगे fission, budding, hydra में budding है, sponges में budding है, fragmentation, sponges में fragmentation है, regeneration, sporulation, यह सब asexual reproduction के अलग-अलग types है, सबसे पहले समझते हैं, fission क्या है, fission is division of the parent body, into two or more than two daughter individuals, which are identical to parent, जैसे यह एक amoeba है, amoeba में जब fission होगा, दो daughter amoeba बन जाएंगे, जो की parent amoeba के identical है, तो fission में दो यह दो से ज़ादा बन सकते हैं, भी multiple fission भी होता है, plasmodium में, तो fission के types है, binary fission, जैसे hydra, sorry, amoeba में, irregular binary fission है, multiple fission हो सकता है, plasmodium हो सकता है, यह fission के अलग-अलग types है, binary fission क्या है, देखो, parent organism divides into two halves, और each half नया organism बना देंगे, इसमें mitosis हुए, ध्यान दीजेगा, जब एक amoeba, दो daughter amoeba बने, तो mitosis है, तो offsprings are genetically identical to the parent, as well as to each other, बिल्कुल genetically identical है, depending upon the plane of division, यह कई तरह का हो सकता है, simple यह irregular binary fission, जैसे की, हमने देखा, amoeba के case में, कि किसी भी angle से कट के, दो daughter amoeba बन सकते हैं, longitudinal हो सकता है, transverse हो सकता है, oblique हो सकता है, oblique जैसे ceresium में, right, examples बाकियों की देखते हैं, जैसे longitudinal binary fission, यूगलीना में है, connecting link between plants and animals, यह example important है, ध्यान रखेगा, यह exam में, पूछा जा सकता है, mariam, कैसी है जै आप, बढ़िया कावेरी, रोश्नी, नाजिर, अविश्कार, अबदुर्रह्मार, अधित्य शर्मा, संजय, सब बढ़िया हैं जी, बज़े में हैं, जादा से जादा लोगों के साथ, lecture जरूर शेर कीजेगा जी, हर किसी को quality education, जरूर मिलनी चाहिए, और बिना वज़े की, नाराज़गी मत रखा कीजिए, आप लोग मैंने देखा है, याद रखेंगे एग्जाम्पल, ट्रांस्वर्स बाइनरी फिज़ें पैरामीशियम के केस में, याद रखेंगे पैरामीशियम, इसमें conjugation भी होता है, ब्लीक बाइनरी फिज़ें हुआ सिरेशियम में, सिरेशियम is a shelled protozoom, प्रोटोजों में पढ़ेंगे इसके बारे में, multiple fission में the parent body divides into many daughter individual, multiple fission amoeba में भी पाया जाता है और plasmodium में भी, plasmodium भी एक protozoom है, plasmodium क्या cause करता है, malaria, female nanophilies mosquito, plasmodium का life cycle, class 12 के syllabus में पढ़ेंगे हम, ठीक है ठी, examples याद रहेंगी, कावेरी, अब्दूर, प्रांजल, नितिन, is it clear, great जी, चलिए, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं जी क्या है हमारे पास और, now, plasmodium, plasmodium is a special type of fission, in which a multi-nucleated protozoom, जो पहले से multi-nucleated होगा, जैसे pilomagza, pilomagza multi-nucleated protozoom, it divides into two or more multi-nucleated, dot are individuals, पहले से multi-nucleated है, जब उसमें, जो है plasmodium ही हुआ, तो जो next generation बनी, फिर से multi-nucleated ही बनेंगे, चलिए जी, तो आज के लिए इतना ही, थोड़ा session brief रखा है मैंने, ऐसे छोटे-छोटे sessions आपके साथ में लेता रहूँगा, जल्दी से बता दू, जो बच्चे मेरे साथ connect होना चाहते हैं, आप मुझे Instagram पे ढूंग सकते हैं, Instagram पे follow कीजिए, मेरा WhatsApp नंबर आपके सामने स्क्रीन पे, आप WhatsApp पे मुझे message कर सकते हैं, आपको मैं WhatsApp ग्रूप में add कर दूँगा, ताकि आने वाले हर lecture का notification, study material, e-books, Campbell की e-book आपको चाहिए, यह और किताबें चाहिए, और daily practice papers आपको मिलते रहेंगे, YouTube पे चैनल जो है मेरा subscribe कर लीजिए, bell icon को hit कर दीजिए, is it clear जी, all of you, प्राजक्ता, छाया, दीरज, गौरम, जिन्होंने like नहीं कर रहा था, अभी तक जल्दी से like का बटन दवा दीजिए, और एक बात बता दूँ, जो बच्चे मुझसे पढ़ना चाहते हैं, regular sessions में, byju's का जो neat channel है, आप वो भी join कर सकते हैं, मैं वहाँ पे भी YouTube पे आपके साथ lectures ले रहा हूँ, और उसके इलावा byju's का website explore कीजिए, अगर आप मेरे साथ regular जुडना चाहते हैं, I wish you all a very very bright and prosperous future, God bless you all जी, नमशकार, अब आप से विदा लेता हूँ, channel subscribe कर लीजिएगा, bell icon को hit कर दीजिएगा, और नाराज़गी मत रखिएगा, wish you all a very bright future, नमशकार जी, बाइ बाइ, God bless you all.